आज जिस कॉइन और या जिस टोकन के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है wink टोकन। wink के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा। wink टोकन और wink coin के बारे में आज बात करेंगे और क्या उसका फ्यूचर रहने वाला है, क्या प्राइस प्रिडिक्शन रह सकता है और क्या परफॉर्मेंस रहेगी, सब चीज़ें बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ wink टोकन की। लेकिन उससे पहले cryptocurrency मार्केट में हल्की सी मामूली सी गिरावट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी, थोड़ा सा डाउनफॉल है। तो wink टोकन की जो रैंक है वो 114 है, ठीक है, 114 रैंक पे आता है wink टोकन। और चलते हैं wink टोकन के पास। और wink टोकन का जो प्राइस है वो एक रुपये से एक डॉलर से काफ़ी कम है, ठीक है। इसलिए मैंने इस कॉइन को इसलिए सिलेक्ट किया है। कुछ चीज़ें हैं इस कॉइन ने जो कमाल करके दिखाया है, ठीक है, वो आप सबको पता है क्या कमाल करके दिखाया है। और ये रहा wink 114 पे है और पिछले एक हफ्ते में आप wink टोकन का अगर प्राइस देखोगे पिछले एक हफ्ते का तो आपके होश उड़ जाएंगे, ठीक है। और आपको पता है wink ने क्या परफॉर्मेंस दिया है, पिछले एक हफ्ते में बावन परसेंट, फिफ्टी टू परसेंट अप हो गया है। तो फिफ्टी फिफ्टी का आंकड़ा यहाँ टच कर लिया इसने एक हफ्ते में ही, फिफ्टी परसेंट का। और wink लिंक नाम है इसका, रैंक है 114 और एक लाख छप्पन हज़ार लोगों ने इसको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर रखा है। और सिक्स परसेंट का करंटली डाउनफॉल है। जो प्राइस है zero point zero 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 seven one nine six. अब ये भी जल्दी ही एक रुपये से ऊपर जाएगा, वन डॉलर तक जाएगा, ठीक है। जब भी जाएगा, इस टोकन का प्राइस अभी बेहद कम है, इसलिए इसमें बेनिफिट आप देख सकते हो एक तरह से, और इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हो। क्यों कर सकते हो? क्योंकि ये डेफिनेटली ऊपर जाएगा, ठीक है। प्राइस बेहद कम है और कम पैसों में भी आपको ज़्यादा टोकन्स मिल जाएंगे इसके। तो आप जब भी वैसे किसी crypto में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो खुद से रिसर्च कर लो, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये एक अच्छा ऑप्शन है और wink ने जो कमाल करके दिखाया वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन उससे पहले अभी जो परफॉर्मेंस है वो लाइव आपके सामने है और कितना इसने रिटर्न दिया है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन उससे पहले ट्रेडिंग वॉल्यूम की बात कर लेते हैं। और ट्रेडिंग वॉल्यूम क्या कह रही है? ट्रेडिंग वॉल्यूम यहाँ पे कह रही है कि सत्रह परसेंट का डाउनफॉल है। खैर उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, डाउनफॉल भी होता रहता है ट्रेडिंग वॉल्यूम में। लेकिन मार्केट कैप पे अगर गौर करोगे, मार्केट कैप बेहद ही ज़्यादा है wink टोकन का। और ये मुझे लगता है इन फ्यूचर अगले साल तक ये बीस पचास रुपये या वन डॉलर इतना भी चला जाएगा ना तो बहुत बेनिफिट होगा, ठीक है। अगर इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते हैं तो ये ऊपर तो जाएगा, डेफिनेटली जाएगा। और रैंक 114 है, टॉप 200 में ये कॉइन आता है, ठीक है।
और अगर आप यहाँ इसका ऑल टाइम का ग्राफ देखोगे, ये ऑल टाइम का ग्राफ है इसका, और कैसे इसने देखो जब ये लॉन्च हुआ था तो तब से ये कैसे चल रहा था, सिर्फ एक सीधी लाइन में चल रहा था, एकदम ऐसी छलांग लगाई, देखो कहाँ तक पहुँच गया। अब फिर वही हाल है, नीचे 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 नीचे, फिर यहाँ से फिर ऊपर उठना शुरू हुआ है, ऐसे ही यहाँ पे फिर ऐसे हुआ था। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि इन फ्यूचर ये एक लंबी छलांग और लगाएगा, क्योंकि भैया प्राइस एक, एक डॉलर से ऊपर, एक रुपये से ऊपर जाएगा, हमेशा इसी पे एक रुपये से नीचे नहीं रहेगा, ठीक है। इसको भी ऊपर जाना है, तो एक अच्छा बेनिफिट हम इस कॉइन में भी ढूंढ सकते हैं। और यहाँ पे अगर मैं आपको वन ईयर का हाई और लो दिखाना चाहता हूँ, वन ईयर में कितना हाई और लो गए, तो ये वन ईयर का है। और यहाँ पे आप देख सकते हो वन ईयर का देखो कहाँ से कहाँ तक आया है। वन ईयर पहले इसका जो प्राइस था वो इतना था, zero point zero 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 five six double two, तो दो ज़ीरो कम कर दी इसने एक साल में। देखो कहाँ तक हाईएस्ट गया था, zero point zero zero two nine six five. अभी एक ज़ीरो और है, लेकिन मुझे लगता है ये सारी ज़ीरो हट जाएंगी और ये एक डॉलर क्या एक डॉलर से भी ऊपर जा सकता है, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे टाइम ज़रूर लग सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए पाँच छः महीने एक साल अच्छा ऑप्शन है। wink टोकन हो सकता है इससे पहले भी कमाल कर दे, एक अच्छा ऑप्शन है। मैं बस यही कह रहा हूँ कि टॉप 200 में एक कॉइन आता है। और कुछ इसकी अपडेट्स के बारे में भी बात करेंगे, कब तक कितना प्राइस प्रेडिक्शन इसका जा सकता है, क्या फ्यूचर रह सकता है। तो जैसे कि मैंने आपको कहा wink एक अच्छा ऑप्शन है, क्यों है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे wink कम से कम 30 से ज़्यादा एक्सचेंज पे लिस्ट हो चुका है। Win is now listed on nearly 30 exchange. और कौन कौन सी वो एक्सचेंज है, देखो जितनी ज़्यादा एक्सचेंज पे लिस्ट होगा उतना ही प्राइस बढ़ने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो मैं आपको एक बार एक्सचेंज भी दिखाना चाहूँगा और wink किन किन एक्सचेंज पे लिस्ट हो चुका है। तो यहाँ पे पहला नाम है बाइनेंस का है, फिर यहाँ पे फिनेक्स का है, गेट आई ओ का है, मैक्सी ग्लोबल का है, कुकॉइन का है, ये सब सारी एक्सचेंज पे लिस्ट हो चुका है। कॉइन डी सी एक्स पे भी मिल जाएगा आपको। और साथ के साथ जो सिर्फ यहाँ पे वजीर एक्स पे भी मिल जाएगा आपको, Coinswitch कुबेर यहाँ पे नहीं है। तो आप अगर परचेस करना चाहते हो कॉइन डी सी एक्स से कर सकते हो। और यहाँ पे वजीर एक्स अच्छा ऑप्शन है, नहीं तो मैं बाइनेंस रेकमेंड करूँगा। बाइनेंस आप बिल्कुल परफेक्ट है सिक्योरिटी के हिसाब से, बिल्कुल परफेक्ट एक्सचेंज है। और आप वजीर एक्स भी सिलेक्ट कर सकते हो, साथ के साथ कॉइन डी सी एक्स, ये दोनों इंडियन एक्सचेंज हैं।
तो 30 से ज़्यादा एक्सचेंज पे ये wink टोकन लिस्ट हो चुका है और एक बहुत बड़ी चीज़ है। मुझे लगता है ये जल्दी ही वन डॉलर्स को भी क्रॉस कर सकता है, ठीक है। इसलिए इस कॉइन को लेना बनता है क्योंकि ये वन डॉलर को तक जाएगा, बिल्कुल जाएगा, क्योंकि अभी इसका प्राइस ऊपर नहीं गया है, एक रुपये से ऊपर नहीं गया है, ठीक है। बाकी जितने भी कॉइन है वो सब गए हैं जो सौ से कम की लिस्ट में आते हैं, रैंक जिनकी सौ से कम है। तो एक अच्छा ऑप्शन हम wink टोकन के नज़र में देख सकते हैं, wink टोकन के रूप में देख सकते हैं। और ये लिस्ट है top ten gainers of the Tron ecosystem in the last seven days. और wink टोकन है थर्ड नंबर पे, क्योंकि मैंने जैसे कि आपको बताया wink टोकन फिफ्टी टू परसेंट तक ऊपर गया है लास्ट सेवन डेज में, फिफ्टी सेवन परसेंट तक ऊपर। तो एक अच्छा रैंक यहाँ पे मिलता हुआ गेनर्स की लिस्ट में भी wink टोकन को। तो सबसे ज़्यादा गेन भी हो रहा है। और इन फ्यूचर अगर हल्की फुल्की गिरावट, देखो cryptocurrency मार्केट है, अप आएगा तो डाउन भी आएगा, लेकिन यहाँ से हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, अगर देखो होल्ड तो करना पड़ता है किसी कॉइन को, रातों रात कुछ नहीं होता, होल्डिंग की पावर आपको समझनी चाहिए। तो wink टोकन एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है फ्यूचर के लिए, फ्यूचर में अच्छा परफॉर्मेंस wink टोकन की तरफ से हो सकता है। और ये फाइव अगस्त की लिस्ट है मोस्ट एक्टिव बीएससी टोकन्स की, और बीएससी टोकन्स जब जो सबसे ज़्यादा एक्टिव हैं उनमें सबसे टॉप पे है wink टोकन। तो wink है सबसे ऊपर, दूसरे नंबर पे है बीटीटी बिट टोरेंट, तीसरे पे है ट्रॉन, चौथे पे है डोज कॉइन और पांचवें पे है आईओटीएक्स। तो wink टोकन के आप देख सकते हो जलवे पहले भी दिखा चुका है, और इस बार जो जलवे दिखाएगा ना wink टोकन, वो शायद एक्सपेक्ट नहीं किए होंगे किसी ने, ठीक है। और कहीं ना कहीं मार्केट कैप भी बढ़ता हुआ दिख रहा है wink टोकन का, और जो परसेंटेज लेवल है वो भी बढ़ता हुआ दिख रहा है। तो इन फ्यूचर हम आज से तीन चार महीने या नए साल तक का अगर प्राइस प्रेडिक्शन लेके चलें तो यहाँ एक अच्छे लेवल्स wink टोकन की तरफ से भी दिख सकते हैं। तो ये कुछ न्यूज़ और अपडेट्स थी wink टोकन को लेके। आगे जो भी अपडेट होगी wink टोकन को लेके आपको ज़रूर मिल जाएगी, लेकिन किसी भी cryptocurrency में इन्वेस्ट करने से पहले आप खुद की खुद की रिसर्च भी कर लें, ठीक है। तो आज की वीडियो में हमने बात की wink टोकन के बारे में। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना और साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।